दोस्तो म्यूजिक इंडिस्ट्री में सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाला इंस्ट्रूमेंट पियानो है पियानो के बिना हर म्यूजिक अदूरा है पुराने जमाने में लकडी के पियानो का यूज किया जाता था जिसमें कुछ विशेश फ्रकर की टेकनिक द्यारा sound produce किया जाता था लेकिन आज के समय में ज़्याद तर digital piano का use किया जाता है क्योंकि ये mechanical piano से सस्ते होते हैं तो दोस्तो आज हम आपको piano की factory में लेकर जाने वाले हैं जहां हम आपको दिखाएंगे कि आखिर पियानो कैसे बनता है तो वीडियो को अंते तक देखना और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिएगा तो दोस्तों सबसे पहले कम्पिटर में पियानो के 3D मोडल को तैयार किया जाता है उसके बाद उस मोडल के हिसाब से पियानो की बोडी तैयार किया जाती है इसके लिए पहले लकडी को पियानो की डिजाइन के हिसाब से काटते हैं पियानो के सारे टुकडेर तैयार हो जाने के बाद इन सब को आपस में जोड़कर पियानो की बोड़ी तैयार कर ली जाती है उसके बाद अगले प्रोसेस में पियानो के मदर बोल्ड को जोकी पियानो के कीबोर्ड से आने वाले इन्पुट को प्रोसेस करके एक सही फ्रिक्वेंसी के साउंड को आउटबुट डिवाईस तक पहुंचाता है उसे तैयार किया जाता है उसके बाद motherboard, amplifier और internal speaker को piano की body में assemble किया जाता है अब अगली process में plastic को पिला कर एक molding machine द्वारा piano की key caps को तयार किया जाता है अब piano की keyboard को assemble किया जाता है जिसमें अलग-अलग PCBs को keyboard की body पर attach किया जाता है यही PCB keyboard से input लेकर उसे motherboard तक पहुचाती है और motherboard को बताती है कि कौन से key press हुई है उसके बाद key caps को इस keyboard mold पर assemble किया जाता है उसके बाद एक worker इस keyboard की सारी keys की जार्च करता है और देखता है कि सारी keys सही से work कर रही है या नहीं उसके बाद इस keyboard unit को पियानो की body में fit करके motherboard की साथ में connect किया जाता है उसके बाद एक musician द्वारा इस piano को अच्छी तरह से test करके देखा जाता है कि piano सही frequency की sound produce कर रहा है या नहीं testing में पास हो जाने की बाद अब इस piano को अच्छी तरह से pack किया जाता है उसके बाद ये piano किसी भी तरह के music को बनाने के लिए बिलकुल तयार है दोस्तो आज के समय में जाजातर music में guitar का उपयोग होता है और शायद आप में से बहुत से लोग guitar बजाने के शोकिन भी होंगे तो आईए आज जानते हैं कि आखिर guitar को factory में कैसे बना जाता है दोस्तो guitar को बनाने के लिए सबसे जरूरी चीज होती है लकडी इसलिए लकडी का chain बहुत ही ध्यान से किया जाता है प्योंकि ये गलत लकडी guitar के sound की quality को खराब कर सकती है लकडी की quality checking के बाद सबसे पहले guitar की neck को तयार किया जाता है neck बनाने के लिए wooden pieces को लेकर इन्हें कुछ machine हो में से गुजरा जाता है जो लकडी को guitar की neck के shape में काट देती है उसके बाद neck के उपर fingerboard को blue की help से चिपकाया जाता है अब अगली process में guitar की body को बनाया जाता है तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले wood की पतली-पतली sheet को लिया जाता है जिन पर glue लगा कर इसे एक machine में बेजा जाता है जहां heat और pressure से glue अच्छी तरह से सूख जाता है उसके बाद bracing को तैयार किया जाता है bracing किसी भी guitar का सबसे मुख्य इस्सा होता है यही guitar से अच्छा sound निकालने में मदद करता है साथी guitar की body को support देता है अब अगली process में guitar की side को बनाया जाता है इसके लिए एक worker wooden sheet पर पानी spray करता है और फिर इसे mold में रखकर इस पर pressure apply किया जाता है और साथ में इसमें heat भी दी जाती है जिससे wooden sheet उस mold का shape ले लेती है वो भी बिना किसी crack के उसके बाद guitar की body के सारे ISO पर glue लगा कर आपस में joint किया जाता है अब अगली process में इस guitar की body पर paint किया जाता है जिससे guitar की कुपसूरती और बढ़ जाती है इस guitar पर paint की तीन coating की जाती है जिसमें पहली coating के 24 गंटे बाद दूसरी coating और फिर 7 दिन बाद तीसरी coating की जाती है उसके बाद guitar की body में neck को जोडने के लिए जगा बनाई जाती है उसके बाद एक worker neck को guitar के साथ attach करता है उसके बाद अगली process में guitar की body के उपर bridge को attach किया जाता है इसे बड़े ही ध्यान से सारे measurement लेकर install किया जाता है नहीं तो guitar की sound बिगड सकती है उसके बाद guitar में output jack और electronic component असेंबल किया जाते है अगली process में एक worker guitar की string यनि तार को guitar पर assemble करता है उसके बाद guitar को final inspection के लिए बेजा जाता है जहें इसका अच्छे से sound test और quality test किया जाता है टेस्ट में पास हो जाना की बाद finally ये guitar मदूर संगीत निकालने के लिए तयार है तो दस्तो कैसी लेगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो पसंद आया तो इसको like कर देना और चैनल को भी subscribe कर देना